Hello everyone, welcome to my channel CCEK with Pooja Olevel module two M two R five web designing and publishing की सीरीज़ में आज की क्लास में हम इमेज टैग के एट्रीब्यूट्स के बारे में बात करने वाले हैं। इससे पिछली क्लास में आपने इमेज टैग के कुछ एट्रीब्यूट्स के बारे में जाना था, जैसे कि S R C, width, height, align. आप आज पार्ट टू की क्लास के अंदर हम इमेज के कुछ और एट्रीब्यूट्स के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे कि बॉर्डर एट्रीब्यूट। बॉर्डर एट्रीब्यूट का इस्तेमाल हम किसी भी इमेज के बॉर्डर एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करके हम किसी भी इमेज पर बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको इमेज एस आर सी एड्रेस के साथ में यहाँ पर बॉर्डर देना होता है और आपको उसका साइज़ देना होता है कि आप बॉर्डर जो है वो कितना साइज़ उसका रखना चाहते हैं। उसके बाद एक और एट्रीब्यूट है जो कि है एच स्पेस। एच स्पेस मतलब हॉरिजॉन्टल स्पेस। अगर इमेज को राइट और लेफ्ट में खाली जगह को सेट करने के लिए हम एच स्पेस का इस्तेमाल करते हैं, इसको आपको टैग के साथ कुछ इस तरीके से देना होता है। उसके बाद अगर हम वर्टिकल स्पेस की बात करें, वी स्पेस, तो ये इमेज के नीचे खाली जगह को सेट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो वर्टिकल स्पेस होता है उसको देने के लिए हम वी स्पेस यूज़ करते हैं। और अगर हम इमेज, जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि इमेज का नाम डिस्प्ले ना हो पाने की कंडीशन में अगर आप वहाँ पर कोई टेक्स्ट लिखना चाहते हैं तो उसके लिए आप ऑल्ट एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करते हैं। अब इन टैग को, अब इन एट्रीब्यूट्स को हम एक एक करके समझते हैं कि इसको हम किस तरीके से जो है वो इमेज देते समय हम border, H space, B space और ऑल्ट, इनका हम किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो नोटपैड प्लस प्लस प्रोग्राम पर आते हैं। तो यहाँ पर हम अपने बेसिक से टैग जो हैं उनको हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने बेसिक से टैग जो है वो लिख लिए हैं। आप बॉडी टैग के अंदर आएंगे और यहाँ पर हम इमेज टैग, इमेज एसआरसी और उसके बाद यहाँ पर हम इमेज का एड्रेस देंगे। तो इमेज का एड्रेस हम देते हैं, मैंने आपको पिछले बार भी बताया था, मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था कि इमेज का एड्रेस हम कैसे देते हैं। तो यहाँ पे कोई भी इमेज को सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद उस इमेज का, उस इमेज, उसके बाद उस इमेज पर राइट क्लिक करके हम यहाँ पर उसकी प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर लोकेशन को कॉपी करते हैं, सबसे पहले सेलेक्ट करके यहाँ से मैंने कॉपी किया।
इमेज एसआरसी में ही आपको ये एड्रेस पेस्ट करना है, उसके बाद आपको स्लैश देना है और उसके बाद फाइल का नाम और उसका टाइप। जैसे अगर जेपीजी है तो जेपीजी हम लिखेंगे और पीएनजी हुआ तो पीएनजी लिखेंगे। ये हमारा इमेज का एड्रेस आ गया। अब इसको हम फाइल मेन्यू पे जाकर हम इसको सेव कर लेते हैं। यहाँ पर हम देते हैं इसको image tag part two dot H T M L और ये हमारी फाइल डेस्कटॉप पे सेव होने जा रही है। इसको हमने सेव किया। अब इस फाइल को जाके देखते हैं इमेज टैग पार्ट टू में। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि मैंने इमेज डिफ़ॉल्ट साइज़ पर दे दी, इसलिए आपको इमेज का जो साइज़ है वो डिफ़ॉल्ट में दिख रहा है। अब अगर आपको इमेज का साइज़ छोटा करना है तो मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था कि यहाँ पर आप हाइट विथ का टैग लगा दीजिए, तो यहाँ पर हम एक हाइट और विथ का टैग भी लगा देते हैं ताकि जो मेरी इमेज है वो यहाँ पर आ जाए। ये हाइट और ये विथ, इसकी विथ मैंने 50% रखी, इसको मैंने सेव किया और फिर हम ब्राउज़र पर जाकर जब इसको रिफ़्रेश करेंगे तो आपको इमेज जो होगी वो कुछ दिखेगी, पर हमारा पेज का साइज़ काफ़ी छोटा है इसलिए इस तरह से दिख रही है। तो ये इसका साइज़ हो गया। अब यहाँ पर अगर हम बॉर्डर की बात करते हैं तो हम इसी इमेज टैग के अंदर यहाँ पर स्पेस करके हम यहाँ पे लिखेंगे बॉर्डर इज इक्वल टू और बॉर्डर का साइज़, मान लीजिए मैंने यहाँ टू लिखा है, इसको मैंने सेव किया और उसके बाद हम ब्राउज़र पर गए, इसको हमने रिफ़्रेश किया, देखेंगे आप इस इमेज के साथ में यहाँ पर आपको एक उसका बॉर्डर जो है वो शो होगा। अब यहाँ पर अगर बॉर्डर नहीं आए तो उसको हम परसेंटेज लगाकर यहाँ पर हम इसको रिफ़्रेश करके देखते हैं तो यहाँ पर आपको बॉर्डर दिखाई देगा। अगर बॉर्डर नहीं समझ में आ रहा है तो आप बॉर्डर का साइज़ बढ़ा सकते हैं, जैसे कि मैंने फाइव कर दिया, इसको मैंने सेव किया और अगेन जाकर रिफ़्रेश करते हैं। अगेन जाकर रिफ़्रेश करेंगे तो आपको यहाँ पर इमेज में बॉर्डर जो है वो दिखाई दे जाएगा। तो इस तरह से जो है वो हम इमेज पर कोई भी टाइप का बॉर्डर दे सकते हैं अगर हमें इस पर बॉर्डर देना हो तो। अब मान लीजिए इस इमेज पर मुझे हॉरिजॉन्टल स्पेस देना है तो उसके लिए हम यहाँ पर इसके अंदर हम एच स्पेस एट्रीब्यूट लगाएंगे और जितना भी आपको स्पेस देना हो, जैसे कि ट्वेंटी परसेंट, इसको मैंने सेव किया, उसके बाद ब्राउज़र पर जाकर इसको मैंने रिफ़्रेश किया, आप देख सकते हैं ये यहाँ पर लेफ्ट में जो स्पेस है वो हॉरिजॉन्टल में आपको दिख रहा है। अगर हम वर्टिकल स्पेस भी देना चाहते हैं तो यहाँ पर हम, तो अगर हमें वर्टिकल में स्पेस देना है तो हम यहाँ पर लिखेंगे V space is equal to जितना भी आपको स्पेस देना हो, जैसे थर्टी परसेंट, यहाँ पर मैंने सेव किया, यहाँ पर जाकर हमने इसको रिफ़्रेश किया, आप देख सकते हैं ऊपर से स्पेस इतना हो गया। जो वर्टिकल स्पेस है वो यहाँ पर हमारी इमेज को यहाँ पर डाउन में ला रहा है और जो हॉरिजॉन्टल स्पेस है वो दाएं से, वो लेफ्ट से राइट में आपका इमेज को पेज से यहाँ पे इस तरह से दिखा रहा है। आप एच स्पेस यानी कि हॉरिजॉन्टल स्पेस के लिए अगर आपको पेज पर, अगर आपको इमेज को हॉरिजॉन्टल स्पेस पर रखना है तो आप एच स्पेस दे सकते हैं और अगर आपको इमेज को वर्टिकल स्पेस में रखना है तो आप वी स्पेस दे सकते हैं। उसके बाद हमने ऑल्ट की बात की थी, तो मान लीजिए मैंने यहाँ पर लगाया ऑल्ट एट्रीब्यूट और अगर हम इसके अंदर लिख देते हैं जैसे इमेज नॉट फाउंड। अब अगर अभी आप इसको सेव करेंगे और आप जाएंगे तो आपको इसके अंदर कोई भी खास डिफरेंस नहीं समझ में आएगा, क्योंकि हमारी इमेज का एड्रेस जो है वो हमने दे रखा है और हमारी इमेज हमको दिखाई दे रही है। बट अगर हम यहाँ जाकर इमेज के एड्रेस में कोई चेंज कर देते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर ये डॉट हटा दिया जेपीजी से पहले, इसको मैंने सेव कर दिया, उसके बाद हम इस पे गए और हमने इसको रिफ़्रेश किया, आप देखेंगे अगर इमेज नहीं आ रही होगी तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा मैसेज शो कराएगा इमेज के साथ में, इमेज नॉट फाउंड, जो कि मैंने यहाँ पर ऑल्ट के साथ में यहाँ पर मैसेज दिया हुआ था। तो अगर आपकी इमेज किसी वजह से शो नहीं हो रही है और अगर आप उस इमेज के साथ में कोई मैसेज डिस्प्ले कराना चाहते हैं तो उसके लिए हम ऑल्ट एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करते हैं। याद रखिएगा, अगर आपकी इमेज के एड्रेस में कोई मिस्टेक नहीं होगी तो फिर आपको ये जो ऑल्ट वाला वर्क है वो आपको शो नहीं होगा, लेकिन अगर आपकी इमेज के एड्रेस में कोई गड़बड़ है तो आपको इमेज पेज पर दिखने की जगह वहाँ पर मैसेज आ जाएगा जो भी आपने उसके अंदर लिख रखा हो। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो बॉर्डर दिया हुआ है वो मुझे इस इमेज के चारों साइड पर बॉर्डर भी दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली इस तरीके से आप इमेज टैग के अंदर एसआरसी इमेज के एड्रेस के लिए, हाइट पिक्चर की हाइट बढ़ाने के लिए, विथ किसी पिक्चर की विथ को इंक्रीज करने के लिए, बॉर्डर किसी पिक्चर के किनारे पर बॉर्डर लगाने के लिए, एच स्पेस हॉरिजॉन्टल स्पेस के लिए and V space vertical space के लिए, प्लस अगर हम इमेज के साथ कुछ लिखना चाह रहे हैं, कुछ मैसेज देना चाह रहे हैं, तो हम यहाँ पे ऑल्ट का एट्रीब्यूट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इमेज टैग के एट्रीब्यूट्स का इस्तेमाल करते हैं। जब आप वेब पेज पर किसी इमेज को देखते हैं तो उसके लिए आपको इन सारे एट्रीब्यूट्स की ज़रूरत पड़ती है और अगर आप एचटीएमएल में किसी इमेज को पेज पर देना चाह रहे हैं तो आप इन एट्रीब्यूट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज की क्लास में आपने इमेज टैग के कुछ एट्रीब्यूट्स के बारे में जाना। उम्मीद है कि आपको आज की एट्रीब्यूट्स की जो पार्ट टू की क्लास है वो आपको समझ आई होगी। नेक्स्ट क्लास में हम इसी तरीके से कुछ और टैग और उनके एट्रीब्यूट्स के बारे में बात करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।